हिमाचल प्रदेश के शिमला में टूरिस्ट अब खुद पेड़ से सेब तोड़कर खा सकेंगे, लेकिन इसके लिए उन्हें एक कीमत चुकानी पड़ेगी। आइए जानते हैं इस रिपोर्ट में। देश विदेश से शिमला घूमने आने वाले सैलानी अब सेब के बगीचे में पेड़ पर लगे सेब खुद तोड़कर खा सकेंगे। सैलानियों को सेब के बगीचे देखने का तो मौका मिल जाता है, लेकिन पेड़ पर लगे सेब अपने हाथों से तोड़ने से हमेशा वंचित रहते हैं। क्षेत्रीय बागवानी अनुसंधान एवं प्रशिक्षण संस्थान मशोबरा ने सैलानियों के लिए pick and pay सुविधा शुरू की है। प्रदेश में सेब पर्यटन को प्रोत्साहित करने के उद्देश्य से यह कवायद शुरू की गई है। अनुसंधान एवं प्रशिक्षण संस्थान के सहायक निदेशक डॉ दिनेश ठाकुर ने बताया कि अगले एक हफ्ते तक सैलानियों को यह सुविधा मिलेगी। इसके बाद संस्थान सेब का तुड़ान कर देगा। सैलानियों को सेब तोड़ने के लिए टोकरी दी जाएगी। सभी किस्मों के लिए दो सौ रुपये किलो दाम तय किया गया है। संस्थान के बगीचे में इस समय गाला और स्पर किस्मों के सेब लगे हैं। हर साल बड़ी संख्या में सैलानी यहां पहुंचते हैं। हिमाचल में एप्पल टूरिज्म को बढ़ावा देने के उद्देश्य से यह शुरुआत की गई है। सैलानियों को संस्थान में सेब की बागवानी से संबंधित बुनियादी जानकारी भी उपलब्ध करवाई जाएगी। देश विदेश से शिमला घूमने आने वाले सैलानी अब सेब के बगीचे में पेड़ पर लगे सेब खुद तोड़कर खा सकेंगे। सैलानियों को सेब के बगीचे देखने का तो मौका मिल जाता है, लेकिन पेड़ पर लगे सेब अपने हाथों से तोड़ने से हमेशा वंचित रहते हैं। क्षेत्रीय बागवानी अनुसंधान एवं प्रशिक्षण संस्थान मशोबरा ने सैलानियों के लिए pick and pay सुविधा शुरू की है। प्रदेश में सेब पर्यटन को प्रोत्साहित करने के उद्देश्य से यह कवायद शुरू की गई है। अनुसंधान एवं प्रशिक्षण संस्थान के सहायक निदेशक डॉ दिनेश ठाकुर ने बताया कि अगले एक हफ्ते तक सैलानियों को यह सुविधा मिलेगी। इसके बाद संस्थान सेब का तुड़ान कर देगा। सैलानियों को सेब तोड़ने के लिए टोकरी दी जाएगी। सभी किस्मों के लिए दो सौ रुपये किलो दाम तय किया गया है। संस्थान के बगीचे में इस समय गाला और स्पर किस्मों के सेब लगे हैं। हर साल बड़ी संख्या में सैलानी यहां पहुंचते हैं। हिमाचल में एप्पल टूरिज्म को बढ़ावा देने के उद्देश्य से यह शुरुआत की गई है। सैलानियों को संस्थान में सेब की बागवानी से संबंधित बुनियादी जानकारी भी उपलब्ध करवाई जाएगी। क्षेत्रीय बागवानी अनुसंधान एवं प्रशिक्षण संस्थान मशोबरा ने सैलानियों के लिए pick and pay सुविधा शुरू की है। अब देश विदेश से शिमला घूमने आने वाले सैलानी सेब के बगीचे में पेड़ पर लगे सेब खुद तोड़कर खा सकेंगे।
अगर आप ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। अगर आप Facebook पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें।